तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं हेडक्वार्टर सेंट्रल कमांड के बारे में, जिसमें कि यहाँ पे हेल्थ इंस्पेक्टर और वाशरमैन के लिए जो वैकेंसी जारी की गई थी उसका नोटिफिकेशन एम्प्लॉयमेंट न्यूज़ में जारी कर दिया गया है। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे कैसे आप इसका ऑफलाइन फॉर्म फिलअप कर सकते हैं, फॉर्म फिलअप करने के बाद कौन-कौन से आपको डॉक्यूमेंट लगाना होगा, कैसे आपको सेंड करना होगा, कंप्लीट जानकारी मैं आप लोगों को इस वीडियो में देने वाला हूँ। तो इस वीडियो को बिना स्किप करते हुए लास्ट तक देखिएगा। अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हुए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को दबा दीजिए। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो एप्लीकेशन फॉर्म डाउनलोड करने के लिए आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वहां से जा कर के आप एप्लीकेशन फॉर्म को डाउनलोड कर लेंगे। और एप्लीकेशन फॉर्म डाउनलोड करने के बाद सबसे पहले आपको दिया गया इसमें पोस्ट नेम आपको देने के लिए, तो जिस भी पोस्ट के लिए आप इसमें आवेदन करना चाहते हैं आपको इसमें पोस्ट नेम देना होगा। इसके बाद यहाँ पे आपको न्यूज़पेपर के सामने लिखना होगा, एम्प्लॉयमेंट न्यूज़ लिखना होगा। और इसके बाद दिया गया इसमें एडवर्टाइजमेंट नंबर आपको देने के लिए, तो एम्प्लॉयमेंट न्यूज़ में जो इसका एडवर्टाइजमेंट नंबर था ई एन अठारह बटा सड़सठ, इसे आपको लिखना होगा। और इसके बाद जो आपको डेट लिखना होगा, यानी जो यहाँ पर नोटिफिकेशन जारी किया गया था तीस जुलाई दो हज़ार बाईस का नोटिफिकेशन जारी किया गया था, वही डेट आपको लिखना होगा। और इसके बाद नीचे आपको यहाँ पे दिया गया है सेंटर का एड्रेस आपको लिखने के लिए, तो आपको सेंटर का एड्रेस लिखना होगा, जो कंप्लीट एड्रेस होगा वही आपको यहाँ पे लिखना होगा। और इसके बाद यहाँ पे आपको अपना फोटोग्राफ चिपकाना होगा और उसे यहाँ पे आपको अटेस्टेड कर लेना होगा। और इसके बाद नीचे आपको दिया गया है डिटेल अपना फिलअप करने के लिए, जो कि सबसे पहले आपको दिया गया नेम फिलअप करने के लिए, और नेम में यहाँ पे आपको नेम सबसे पहले हिंदी में फिलअप करना होगा। और इसके बाद नीचे आपको दिया गया है नेम को आपको यहाँ पे इंग्लिश में इंटर करना होगा। और इसके बाद नंबर टू में यहाँ पे दिया गया फादर नेम, या तो आपको हस्बैंड नेम इंटर करना होगा। इसके बाद नीचे आपको मदर का फुल नेम इंटर करना होगा। और इसके बाद नीचे आपको दिया गया डेट ऑफ बर्थ आपको एंटर करने के लिए, जो आपका डेट ऑफ बर्थ होगा उसे आप एंटर करेंगे। और इसके बाद नीचे आपको दिया गया एप्लीकेशन फॉर्म के लास्ट डेट से आपको अपना एज इसमें कैलकुलेट करना होगा, जो कि यहाँ पे आपको ईयर, मंथ और डे में जो आपका एज आएगा कैलकुलेट करने के बाद उसे आपको देना होगा। और इसके बाद आपको दिया गया कैटेगरी यहाँ पे देने के लिए, तो जो आपकी कैटेगरी होगी यहाँ पे आपको अपना कैटेगरी इसमें देना होगा। और इसके बाद नीचे आपको नेशनलिटी लिखना होगा, जो कि आप इंडियन लिखेंगे। और इसके बाद जो आपका रिलीजन होगा उसे आपको यहाँ पे देना होगा। और इसके बाद नीचे आपको दिया गया इसमें एड्रेस फिलअप करने के लिए, जिसमें कि सबसे पहले जो आपको यहाँ पे एड्रेस फिलअप करना होगा, जो आपका कम्युनिकेशन एड्रेस होगा, यानी जो आपका पत्राचार का पता होगा, अस्थायी पता होगा, उसे आपको लिखना होगा। जिसमें कि सबसे पहले आपको विलेज, मोहल्ला या तो आपको हाउस नंबर देना होगा। इसके बाद आपको पोस्ट ऑफिस का नेम, तहसील का नेम, पुलिस स्टेशन का नेम, इसके बाद आपको डिस्ट्रिक्ट का नेम, स्टेट नेम और जो आपका एरिया पिन कोड होगा उसे आपको फिलअप कर लेना होगा। और फिलअप करने के बाद इसके बाद जो आपका कॉन्टैक्ट मोबाइल नंबर होगा उसे आप फिलअप करेंगे।
और फिलअप करने के बाद इसके बाद नेक्स्ट में आपको दिया गया परमानेंट एड्रेस आपको देने के लिए, यानी जो आपका अस्थायी पता है उसे आपको यहाँ फिलअप करना होगा, जो कि आपको सेम तरीके से फिलअप करना होगा। सबसे पहले आपको विलेज मोहल्ला या हाउस नंबर देना होगा। इसके बाद आपको पोस्ट ऑफिस नेम, तहसील का नेम, पुलिस स्टेशन का नेम, डिस्ट्रिक्ट का नेम, स्टेट नेम और जो आपका एरिया पिन कोड होगा उसे आपको फिलअप करना होगा। और इसके बाद नीचे आप मोबाइल नंबर भी फिलअप कर लेंगे और इसके नीचे आपको दिया गया इसमें ईमेल आईडी आपको फिलअप करने के लिए जो आपका एक्टिव और वैलिड ईमेल आईडी होगा उसे आप फिलअप कर लेंगे। और इसके बाद नीचे आपको अपना क्वालिफिकेशन डिटेल देना होगा, जो भी आपको क्वालिफिकेशन होगा टेंथ ट्वेल्थ उसे आपको यहाँ पे लिखना होगा। इसके बाद यहाँ पे आपको पासिंग ईयर लिखना होगा। इसके बाद यहाँ पे आपको बोर्ड का नेम, यहाँ पे आपको परसेंटेज और इसके बाद जो आपका डिवीज़न होगा उसे आप लिखेंगे और रिमार्क में यहाँ पे आपको पास इसमें लिखना होगा। और जो भी आप क्वालिफिकेशन दिखाएंगे उसका आपको मार्कशीट और सर्टिफिकेट एप्लीकेशन फॉर्म के साथ अटैच करना होगा। और इसके बाद नीचे आपको दिया गया एक्सपीरियंस के लिए अगर आपके पास कोई एक्सपीरियंस होगा तो उसका डिटेल यहाँ पे आप फिलअप करेंगे और साथ में आपको एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट अटैच करना होगा। और इसके बाद नीचे यहाँ पे दिया गया अगर आप गवर्नमेंट एम्प्लॉय हैं यानी आप पहले सर्विस करते होंगे सेंट्रल गवर्नमेंट में तो यहाँ पे आप डिटेल अपना फिलअप कर सकते हैं। सर्विस नहीं करते होंगे इसे आप ब्लैंक छोड़ देंगे। और इसके बाद नीचे दिया गया डिक्लेरेशन, जिसमें कि यहाँ पे आपको अपना सिग्नेचर करना होगा। इसके बाद यहाँ पे आपको अपना नेम देना होगा। इसके बाद आपको इंक्लूजन में बताया गया तीन आपको एक्स्ट्रा पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ आपको एप्लीकेशन फॉर्म के साथ अटैच करके देना होगा। और इसके बाद यहाँ पे आपको फेवर लिखना होगा, जो आपको फेवर नोटिफिकेशन से मिल जाएगा वही फेवर आपको देना होगा। इसके बाद जैसा पेमेंट करते हैं पोस्टल आर्डर से या डीडी से उसका नंबर यहाँ पे देना होगा। इसके बाद यहाँ पे आपको डेट देना होगा जिस भी डेट में आप फीस पेमेंट करेंगे। और इसके बाद यहाँ पे जितने भी आप डॉक्यूमेंट लगाएंगे एप्लीकेशन फॉर्म को छोड़ने के बाद सभी को आपको काउंट करके यहाँ पे आपको नंबर में देना होगा। इसके बाद नीचे आपको अपना थंब इंप्रेशन देना होगा। मेल कैंडिडेट है तो आपको लेफ्ट हैंड का थंब इंप्रेशन देना होगा, फीमेल कैंडिडेट होंगे तो आपको राइट हैंड का थंब इंप्रेशन अपना देना होगा। और देने के बाद इसके बाद फिर से यहाँ पे नीचे आपको सिग्नेचर करना होगा और यहाँ पे आपको अपना फुल नेम इसमें देना होगा। तो आपको जानकारी हो गई होगी कैसे यहाँ पे आपको फॉर्म को फिलअप करना है। और इसके बाद बात करते हैं कौन-कौन से आपको डॉक्यूमेंट लगाना होगा। तो जो भी आपको डॉक्यूमेंट लगाना होगा यहाँ पे देख सकते हैं डॉक्यूमेंट लिस्ट मैंने यहाँ पे दिया हुआ है। तो इसमें जो आपको सबसे पहले लगाना होगा जो आपका बर्थ सर्टिफिकेट है उसे आप लगाएंगे। इसके बाद जो आपका एजुकेशन क्वालिफिकेशन होगा उसे आपको लगाना होगा। इसके बाद आपको कास्ट सर्टिफिकेट, अगर आप एस सी एस टी या ओ बी सी कैंडिडेट हैं तो कास्ट सर्टिफिकेट लगाएंगे। इसके बाद आपको अपना डोमिसाइल सर्टिफिकेट यानी जो आपका निवास प्रमाण पत्र होगा उसे आप लगाएंगे। इसके बाद आपको तीन एक्स्ट्रा पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ देना होगा। एक आपको सेल्फ एड्रेस इन्वॉल्व देना होगा जिसपे कि आप पच्चीस रुपये का डाक टिकट चिपका करके ये आपको देना होगा। इसके बाद अगर आप एक्सपीरियंस दिखाते हैं तो उसका सर्टिफिकेट लगाएंगे, या तो आप पीएच कैंडिडेट होंगे यानी आप फिजिकल हैंडीकैप कैंडिडेट होंगे तो उसका सर्टिफिकेट लगाएंगे, या तो आप डिस्चार्ज कैंडिडेट हैं यानी आप भूतपूर्व सैनिक हैं और फॉर्म फिलअप करते हैं तो जो आपका डिस्चार्ज सर्टिफिकेट है उसे आपको लगाना होगा। और इसमें जो भी आप डॉक्यूमेंट लगाएंगे सभी आपको सेल्फ अटेस्टेड आपको डॉक्यूमेंट लगाना होगा, यानी आपको सभी डॉक्यूमेंट पे अपना सिग्नेचर कर लेना होगा। और इसी के नीचे यहाँ पे मैंने सेंटर का एड्रेस दिया है, इसी एड्रेस पे आपको फॉर्म को फिलअप करके सेंड करना होगा। और जो यहाँ पे सेंटर का एड्रेस मैंने दिया हुआ है यही सेंटर का एड्रेस आपको एप्लीकेशन फॉर्म पे आपको लिखना भी होगा, जो कि आपको ऊपर टॉप पे लिखना होगा। और इसके बाद आपको जो सेंड करना होगा, आप इसमें स्पीड पोस्ट या तो आप रजिस्टर्ड पोस्ट से फॉर्म को फिलअप करके सेंड कर सकते हैं। और जो लास्ट डेट सेंड करने के लिए आप इसमें चौदह सितंबर 2022 तक फॉर्म को फिलअप करके सेंड कर सकते हैं। और इसके बाद बात करते हैं जो आपका इन्वलप होगा उसके ऊपर आपको एड्रेस को कैसे लिखना होगा। तो सबसे पहले इन्वलप के ऊपर आपको लिखना होगा application for the post आप। इसके बाद जिस भी पोस्ट के लिए आवेदन करना चाहते हैं वाशरमैन, हेल्प इंस्पेक्टर, उसके अनुसार यहाँ पे आपको पोस्ट का नेम देना होगा। इसके बाद आपको कैटेगरी लिख करके जो आपकी कैटेगरी होगी जनरल, एससी, एसटी, आपको इसमें अपना कैटेगरी इसमें देना होगा। इसके बाद नीचे आप टू लिखेंगे और इसके बाद नीचे आपको यहाँ पे सेंटर का एड्रेस लिखना होगा। लिखने के बाद इसके बाद यहाँ पे आप फ्रॉम लिखेंगे और इसके बाद आपको अपना होम एड्रेस यहाँ पे आपको लिखना होगा। और इसके बाद जो आपका एक सेल्फ एड्रेस इन्वलप होगा उसके ऊपर जो आपको लिखना होगा टू लिखेंगे और नीचे आपको अपना फुल एड्रेस लिखना होगा। और यहाँ पे आपको पच्चीस रुपये का डाक टिकट चिपका करके इसके बाद आपको सभी डॉक्यूमेंट को इन्वलप में डालना होगा। उसके साथ आपको एक्स्ट्रा पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ डालना होगा जो कि आप तीन डालेंगे और जो आपका सेल्फ एड्रेस इन्वलप होगा उसे भी आपको अंदर डाल करके आपको सेंड करना होगा, जो कि आप स्पीड पोस्ट या तो आप रजिस्टर्ड पोस्ट से फॉर्म को सेंड करेंगे। अगर कोई जानकारी चाहिए या फॉर्म फिलअप करने के लिए कोई डाउट हो रहा है तो आप नीचे comment से कमेंट कर सकते हैं, वहाँ पर आपको जानकारी दे दूंगा। अगर आपको इस वीडियो में कुछ भी अच्छा लगा है वीडियो को लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड के साथ शेयर कर दीजिए। चैनल पे पहली बार आए हुए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को दबा दीजिए। वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।